स्वागत है दोस्तों। तो कल मैंने आपके साथ एक एयर ड्रॉप शेयर किया था, कैटली एयर ड्रॉप। तो ये पे कर रहा है, बहुत सारे लोगों ने विड्रॉ किया, कमेंट बॉक्स में डाला, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम के बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया कि उनका विड्रॉ हो रहा है। लेकिन जो मेरे फ्रेंड्स थे जिनका binance में अकाउंट नहीं था, वो लोग इसमें पार्ट नहीं ले सके, क्योंकि सिर्फ binance में अकाउंट होने से ही इसमें पार्ट ले सकते थे एक कैटली एयर ड्रॉप में। अभी भी पे कर रहा है, अच्छा मिल रहा है विड्रॉल। तो बहुत सारे बहुत कमेंट्स थे कि प्लीज़ binance अकाउंट पे कैसे बनाना है, इस पे वीडियो बनाइए। तो binance में अकाउंट कैसा बनाना है, जिनका अकाउंट नहीं है उनके लिए बता रहा हूँ, और जिनका अकाउंट है अगर उनको देखना है तो देख लो, प्रो वर्जन, बिजनेस वर्जन जो कुछ है। अगर आप कुछ गलती करते हो, वेरीफाइड नहीं होगा किसी का, तो आप लोग भी ये वीडियो देख सकते हो। और आपका binance अकाउंट में अगर कोई क्वेरी है, क्या है, तो आप कमेंट बॉक्स में भी डाल सकते हो। और binance में अकाउंट बनाने के बाद कैटली एयर ड्रॉप में पार्ट ले लेना, इसमें अकाउंट बना लेना, क्योंकि ये पैसे दे रहा है, विड्रॉल दे रहा है, अच्छी कमाई हो रही है दोस्तों। तो वीडियो चालू करते हैं। स्वागत है आपका मेरा चैनल you crypto, crypto की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। देखो, binance सबसे अच्छी कंपनी है, नंबर वन कंपनी है ट्रेडिंग में। हाँ तो दोस्तों ठीक से समझ लेना, एक भी गलती मत करना। बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है, लेकिन मैं बहुत अच्छे से एकदम सरल भाषा में समझा रहा हूँ। ठीक से समझ लेना, वीडियो बार बार देख लेना और ठीक से अकाउंट बन बना लेना, क्योंकि वेरीफाइड अकाउंट होना बहुत मुश्किल काम है यहाँ पर। समझ गए ना दोस्तों? तो वीडियो चालू करता हूँ। binance में अकाउंट बनाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। उस लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले रजिस्टर पे क्लिक करना है, ठीक है। रजिस्टर पे आपने क्लिक कर दिया, साइन अप विथ ईमेल और फोन, तो किसी से भी आप साइन अप कर सकते हो, आपको जो चाहिए वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। अगर ईमेल से साइन अप करना है तो ईमेल से कर लो, फोन नंबर से साइन अप करना है तो फोन नंबर से साइन अप कर लीजिए। उसके बाद ऐसा कैप्चा सॉल्व करने को कहेगा आपको, तो वो कैप्चा आप सॉल्व कर लेना और वेरीफाई पे क्लिक कर देना। सब प्रोसेस ठीक से कर लेना दोस्तों। तो वेरीफाई कर लिया आपने, फिर उसके बाद आपके ईमेल पे एक कोड जाएगा, वो कोड ठीक से कॉपी कर लेना, ठीक से कॉपी कर लेना और यहाँ पर पेस्ट कर देना। बहुत जरूरी है दोस्तों, यहाँ पर पेस्ट कर देना। तो ईमेल अकाउंट के लिए आपको क्या करना है, आपको आपके ईमेल पे जाना है, वहां पर ये कोड होगा eight one zero two five three, मेरा एक कोड है, मैं ये कॉपी कर लेता हूँ और ये यहाँ पर जाकर पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। सबमिट पे क्लिक कर दिया, फिर एक अच्छा सा पासवर्ड बना लो। पासवर्ड में एक स्पेशल कैरेक्टर होना जरूरी है, नंबर्स होना जरूरी है, मतलब एट द रेट, हैशटैग वगैरह डालना है, अल्फाबेट्स भी डालना है और नंबर्स भी डालना है और स्पेशल कैरेक्टर भी डालना है, ठीक है। मैंने मेरा पासवर्ड बना लिया। उसके बाद हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो गया।
देखा यहाँ पर सिर्फ आधा काम हो गया, अकाउंट क्रिएट हो गया। अभी वेरीफाई कैसा करना है, आगे क्या करना है, सब चीज समझाता हूँ, ठीक से समझ लेना। अभी मुश्किल काम चालू होता है। अभी डन पे क्लिक करना है हमको। डन पे क्लिक करने के बाद फिर से वही हमारे सामने आ जाता है। पहले यहाँ पर रजिस्टर लिखा था, अभी क्या लिखा है, डिपॉजिट। ये वेबसाइट पे है, हम लोग अभी ऐप पे गए नहीं है हम लोग, ठीक है। अभी ये डिपॉजिट है, तो अभी यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, थ्री लाइंस दिख रहे हैं उस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। ये थ्री लाइंस दिख रहे हैं उस पर क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है, ठीक है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद डाउनलोड binance ऐप आएगा, तो डाउनलोड binance ऐप कर लेना है। अभी हम ऐप डाउनलोड कर रहे हैं, तो ये आपको प्ले स्टोर में करना है, ऐप स्टोर में करना है, जहां जो आपका मोबाइल होगा वहां से जाके ये binance का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर लेकर जाएगा आपको, इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद ये डाउनलोडिंग होना चालू हो जाएगा। डाउनलोडिंग होने के बाद ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, इसको ओपन कर दीजिए। अभी जाकर आपका ऐप स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, पहले हमने रजिस्टर किया था, साइन अप किया था, अभी हमें क्या करना है, लॉगिन करना है, है ना दोस्तों। तो लॉगिन पे क्लिक कर देना। लॉगिन पे क्लिक करने से वही ईमेल डालना, गलती नहीं करना, जो ईमेल से आपने लॉगिन किया था या जिस फोन नंबर से आपने लॉगिन किया था वो यहाँ पर डालना है। नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करके वही जो पासवर्ड आपने बनाया था वो पासवर्ड यहाँ पर डाल दीजिए। पासवर्ड डालने के बाद कोड, फिर से ईमेल पे कोड जाएगा। हर बार अगर आप लॉग आउट करते हो binance अकाउंट से, हर बार आपको कोड डालना पड़ता है, ये याद ही रखना पड़ेगा आपको। binance द बेस्ट एक्सचेंज है क्रिप्टो में, नंबर वन एक्सचेंज है जिसमें आप लोग अकाउंट बना रहे हो दोस्तों। तो ईमेल पे कोड जाएगा, फिर से वो कोड कॉपी कर लेना है। मेरा कोड देख लीजिए eight three seven one five seven, ये कोड मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और सबमिट पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर ऐड पास की भी कर सकते हो आप, सिक्योरिटी कर सकते हो, फिंगर थंब रख सकते हो, थंब का फिंगर जो कुछ रखना है सिक्योरिटी रख सकते हो। तो एट प्रेजेंट मत रखिए, बाद में ये सब कर लेना, क्योंकि वेरीफाई में थोड़ा बहुत तकलीफ हो जाती है। तो एट प्रेजेंट मे बी लेटर पे हम क्लिक करेंगे, हाँ आपको बाद में कर लेना आप सिक्योरिटी कुछ भी। अभी मे बी लेटर पे हम क्लिक करेंगे, उसके बाद ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, आपका अकाउंट वेरीफाई होना अभी चालू हो जाएगा आपका अकाउंट। तो अभी कंटिन्यू पे क्लिक करना है, let's get your verified, your account verified लिखा है ना ऊपर, तो अभी वेरिफिकेशन अभी चालू हो रहा है। तो यहाँ पर क्लिक करना है, आपका पूरा नाम डालना है, आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है। देखो डेट एक जगह पे है, मंथ है और ईयर, तीन कॉलम्स है, तीनों में डाल देना, तीनों ब्रैकेट्स में डाल देना। उसके बाद नीचे कंटिन्यू लिखा है, वहां पर क्लिक कर देना। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद रेसिडेंशियल एड्रेस डाल देना, पूरा रेसिडेंशियल एड्रेस डाल देना और नीचे कंटिन्यू लिख देना। ये खोलने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर पूरा एड्रेस डालना है। अभी फिर से एक बार पूरा एड्रेस डालना है, पिन कोड डालना है, सिटी आप जिस सिटी से वो डालना है, पैन कार्ड डालना है और जो कुछ यहाँ पर बोलेगा वो सब कुछ आपको डाल देना है। पैन कार्ड नंबर ठीक से डाल देना, जिसमें आपकी बर्थ डेट होगी वही बर्थ डेट डालना है आपको, हाँ दोस्तों, पिछला मैं बता रहा हूँ, जो बर्थ डेट होगी वही डालना है। तो अभी कंटिन्यू करना है, बिल्कुल कोई भी कोई भी गलती नहीं करेगा। कंटिन्यू करने के बाद आपने यहाँ पर कंटिन्यू कर दिया, अभी आपका वेरिफिकेशन चालू हो रहा है। तो ये तीन चीज है जिससे आप वेरिफिकेशन कर सकते हो। ड्राइवर्स लाइसेंस है, आधार कार्ड है, पासपोर्ट है, वेरीफाई आधार विद ओटीपी है, ठीक है। तो ये हमारे इंडिया में ये लग रहा है, आपके कंट्री में जो लगेगा वो आप डाल दीजिए। इंडिया में आधार कार्ड चलता है, आप जिस कंट्री में हो आपका वो नेशनल आईडी वहां पर दिख जाएगा आपको, ठीक है। तो पासपोर्ट या ड्राइवर्स लाइसेंस जो भी हो देख लेगा। अगर ओटीपी से करते हो तो बेस्ट है, सबसे बेस्ट है ना, आपको फोटो अपलोड करना पड़ेगा ना कुछ करना पड़ेगा। अगर आपका ओटीपी जनरेटेड है, आधार कार्ड से लिंक है मोबाइल नंबर, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता। लेकिन अगर आप आधार कार्ड या पासपोर्ट किसी से कर रहे हैं तो ये प्रोसेस आगे ऐसी है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया, ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको आधार कार्ड का फोटो पेस्ट करना है, आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ऐसा आधार कार्ड का फोटो लेना है, नीचे फ्रंट फोटो ले लेना है, क्लिक करना है। उसके बाद में बैक फोटो ले लेना है, क्लिक करना है। उसके बाद में ऐसा हो जाएगा। अगर सब कुछ सही है तो कंटिन्यू कर देना। अगर आपको लग रहा है कि आपका फोटो सही नहीं है तो रीटेक भी आप कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। रीटेक कर लिया, डॉक्यूमेंट्स अपलोडेड, आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो गए हैं, डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए हैं, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अभी फेस वेरिफिकेशन करना है, ठीक है। फेस वेरिफिकेशन पे ऐसा है, देखो हैट्स नहीं होना चाहिए, कैप नहीं होना चाहिए, ग्लासेस नहीं होना चाहिए, कोई भी फिल्टर्स मत यूज करना, प्लेन कैमरा यूज करना और लाइट ज्यादा होना चाहिए, समझ गए। यहाँ पर कंटिन्यू पे हम क्लिक करते हैं, उसके बाद फेस वेरिफिकेशन चालू हो जाएगा। जैसा उसमें बताएगा वो तो वैसे वैसे करना है। हेड ऊपर करने को कहा कहेगा, आंख बंद करिए कहेगा, हंसने को कहेगा, ओपन द माउथ कहेगा, वो जो भी कहेगा, राइट लेफ्ट टर्न, वो जो भी कहेगा उतना कर लीजिए। वो ब्लू लाइन क्लियर होती ही सर्कल आपका वेरिफिकेशन हो जाता है। यहाँ पर वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया, अभी कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर कंप्लीट हो गया वेरिफिकेशन, ठीक है। ये अकाउंट खुल गया। तो अभी ध्यान दीजिए, मेन ये पार्ट यहाँ पर है। अकाउंट आपका खुलने के बाद ये प्रोफाइल पिक्चर दिख रहा है आपको, वहां पर क्लिक करना है। और ये बाइनेंस प्रो, अभी ये जो बाइनेंस बिजनेस चालू हुआ है आपका, ठीक है ना, या कोई भी होगा तो ये अकाउंट में आप ट्रेडिंग वगैरह नहीं कर सकते। तो बाइनेंस प्रो है तो बाइनेंस प्रो पे है ना क्लिक करना है और ये ऑन कर लेना है, ठीक है। बाइनेंस प्रो आपने ऑन कर लिया, ऐसा ऑन होना जाना चाहिए और ऐसा आपका इंटरफेस दिखना चाहिए। ऐसा दिखने पर ही आपका अकाउंट पूरी तरह चालू हो गया। नीचे आपका वॉलेट भी दिखना चाहिए। ऐसा पूरा आता है तो ही आपका अकाउंट टोटली चालू हो गया है। एक दिन रुकिए, छह घंटे में वेरीफाइड हो जाता है। ये देखो यहाँ पर पेंडिंग दिख रहा है, है ना, तो पेंडिंग दिख रहा है तो आपका अकाउंट अंडर रिव्यू है, वेरीफाई होने वाला है। चार घंटा, छह घंटा, चौबीस घंटे में वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई होने पर ऐसा आपको दिख जाएगा, वेरीफाइड अकाउंट ऐसा दिखता है। तो ये थी पूरी जानकारी बाइनेंस ऐप में अकाउंट बनाने की। होप मैंने ठीक से समझा दिया है, आप ठीक से समझ गए हैं। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना आपको ये जानकारी कैसी लगी दोस्तों। अगर कुछ रह गया है, अगर आपको फिर भी पूछना है, आप कमेंट बॉक्स में कभी भी पूछ सकते हो।
वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसे बेहतर अपडेटेड वीडियोस मैं आपके लिए टाइम टू टाइम लेकर आता रहूंगा। अगर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है या मुझे ट्विटर पे फॉलो करना है, इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। शाम के सेशन में फिर से मिलते हैं। Bye bye friends, see you.